भारत के देशवासियों, आप सबको नमस्कार। वह यूट्यूब पर वीडियो देखने वाले साथियों, आप सबको तहे दिल से नमस्कार। साथियों, आप डिस्प्ले पर देख लिए, देख रहे होंगे कि लिखा होगा, पीएम किसान निधि योजना। किन किसानों के खातों से पैसा वापस लिया जा रहा है? सरकार पैसा क्यों वापस ले ले रही है? इसके बारे में पूरा मैं आपको समीक्षा करूँगा और बताऊँगा कि कौन कौन से वो किसान हैं जिन्होंने फ्रॉड किया, जिसकी वजह से उनके खातों से पैसा वापस लिया जा रहा है। अब वह गाँव में समाज में हल्ला कर रहे हैं कि मोदी पैसा वापस दे करके वापस ले ले रही है। ये कौन से लोग हैं? क्या किए हुए हैं लोग? किस तरह का फ्रॉड किए हुए हैं? किससे वो लोग तालमेल बैठाए हैं? इन सारी चीज़ों को मैं प्रूफ के साथ आपको दिखाऊंगा और पढ़ के सुनाऊंगा भी कि क्या है ये पूरा मामला। लेकिन साथियों, निवेदन यह है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और अपने मित्रों में शेयर भी करिएगा। साथ में ही जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हमारी द्वारा बनाई गई नई वीडियो आपको तुरंत मिलती रहे। तो साथियों, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पूरा देखिए मामला ये है, पीएम किसान निधि योजना, किसानों के आंकड़ों में गड़बड़ी, बैंक के खाते में जमा पैसा वापस। साथियों, इसको देख सकते हैं आप कि पिसा किसानों के खातों में जो पैसा आया था, जो जमा हुआ था, उस पैसे को जो है वापस है। क्या उसका कारण है कि उस पैसे को वापस ले लिया जा रहा है? इस चीज़ को आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ किसान किसान निधि योजना, किसानों के आंकड़ों में गड़बड़ी, बैंक के खातों में जमा पैसा वापस। ये समाचार भी देख लीजिए आप, बहुत ही जल्द का है ये समाचार, 8 जून 2019 का ये पेपर है। उस पेपर की कटिंग के माध्यम से मैं आपको बताना चाह रहा हूँ और मैं अपनी बात को भी कहना चाह रहा हूँ। इस पूरे मामले को ध्यान से सुनिए और लास्ट तक हमारे चैनल पर बने रहिए। तो क्या है पूरा मामला, मैं आपको बता रहा हूँ और दिखा रहा हूँ। साथियों, समाचार जो है सुरेंद्र प्रसाद सिंह की तरफ से है, नई दिल्ली से है। खेत बाबा के नाम और बैंक खाता पोते के नाम, यानी दस्तावेज में किसानों तो बाबा हैं, लेकिन पोते के नाम पीएम किसान निधि योजना का पैसा ले लिए हैं और अपने बैंक खाते में ब्यौरा दर्ज करा दिए हैं। इस तरह के खेत मालकिन तो पत्नी है, लेकिन पति ने इस योजना का नाम का लाभ ले लिया है, बैंक खाता अपना दे दिया है। उधर इस योजना में लाभार्थी की संख्या में इजाफा करने के लिए ताबड़तोड़ कार्रवाई में लगभग तीन करोड़ खातों में धन जमा भी हो गया, लेकिन ज्यों-ज्यों इसकी भनक लगी, लगभग सवा लाख लोगों के खातों से जमा कराई गई पैसा धनराशि वापस ले ली गई है। तो साथियों, आप समझ सकते हैं कि पैसा वापस किनका लिया गया है, कि जो लोगों ने पैसा लिया हुआ है और उनके नाम से ज़मीन नहीं है, ज़मीन मान लीजिए पत्नी के नाम से है और पति ने अपना पासबुक लगा दिया और ज़मीन का दावेदार तो वास्तव में पति ही है, लेकिन उनके नाम से ज़मीन नहीं है, उनका पैसा वापस सरकार ले ले रही है। कुछ लोग ऐसे हैं कि बाबा के नाम से ज़मीन है और पोता ने अपना बैंक पासबुक लगा दिया है और पैसा उनके खाते में आ गया है, ऐसे लोगों का भी जो है पैसा वापस सरकार ले ले रही है। तो साथियों, आप देख रहे हैं रेगुलर अपडेट। रेगुलर अपडेट में आपको जो भी वीडियो मिलेगी वह सौ परसेंट सही मिलेगी। इसके अलावा आगे उन्होंने क्या लिखा हुआ है इसको भी मैं आपको बता रहा हूँ। इसको लेकर के कई जगहों पर हू हल्ला भी मचा, लेकिन गलती का एहसास होते होते लोगों ने चुप्पी भी साध ली। इस बारे में कृषि मंत्रालय ने एक वरिष्ठ अधिकारी को बताया कि पीएम किसान योजना की खामियों से दूर करने की प्रक्रिया तेज कर दी गई है ताकि वास्तविक किसानों को इसका लाभ हो सके। साथियों, इस पूरे मामले को आप देख रहे हैं कि क्या है पूरा मामला। इसमें अधिकारी भी अब ताबड़तोड़ इसकी समीक्षा कर रहे हैं और इसकी जांच कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि कई राज्यों में उन्होंने बताया कि कई राज्यों में सामाजिक तौर पर परिवार के बड़े बुजुर्गों के मृत हो हुए बगैर ही परिवार के अन्य लोगों ने ज़मीन का मालिकाना हक नहीं मिल पाता है, लेकिन परिवार के लोग आपसी सहमति से ज़मीन का बंटवारा कर लेते हैं, लेकिन पीएम किसान योजना का लाभ उन्हें नहीं मिलेगा, किसान को मिल पाएगा। जिन्हें ज़मीन का मालिकाना हक प्राप्त है। योजना का लॉन्चिंग लोकसभा चुनाव से ठीक पहले पहले घोषणा से ठीक पहले हुई थी। इसमें एक करोड़ लोगों ने एक साथ लगभग योजना की पहली किस्त दो हज़ार रुपये उनके खातों में दी गई थी। जी हाँ साथियों, चुनाव के कुछ ही दिन पहले ये घोषणा की गई थी कि जिनके पास खेती है, चाहे वो एक डिसमिल है, चाहे वह दो हेक्टेयर है, सबको पैसा मिला दिया मिला जा, मिलेगा। बाद में दो हेक्टेयर को बढ़ा करके आठ हेक्टेयर कर दिया गया, बढ़ा दिया गया, साढ़े चौदह हेक्टेयर कर दिया गया। लेकिन ऐसे लोग हैं कि जिनके जो बुजुर्ग होते हैं वो मर जाते हैं, मरने के बाद आपसी बंटवारा बच्चे कर लेते हैं ज़मीन का, लेकिन कागजी में बंटवारा न होने पाने की वजह से जिन लोगों ने पैसा ले लिया है उनका पैसा सरकार वापस करेगी। पूरे मामले को अभी और अगर देखें तो मंत्रालय के अधिकारी ने बताया कि कुल दो दशमलव छः नौ लाख किसानों ने बैंक खाते और खेत में मालिक के नाम के बीच का अंतर पाया, लेकिन सारे मामले सत्यापन करने से पहले एक दशमलव एक नौ लाख बैंक खातों में किस्त जमा हो गई। हालाँकि डेढ़ लाख किसानों के किस्त जमा होने से पहले ही रोक ली गई, लेकिन आंकड़ों का सत्यापन की रफ्तार तेज कर दी गई है। पकड़ में आई कि जिन किसानों के खाते में पैसा भेज दिया गया है, बैंक निर्देश भेज दिया गया है, सत्यापन के बगैर पैसा रोक लिया जाए। यानी साथियों, कुछ लोगों के खाते में पैसे आए भी हैं, आने के बावजूद भी वह पैसे जो है अभी तक रोके गए हैं और उन पैसों को अभी दिया नहीं गया है। तो उन पैसे को क्यों नहीं दिया गया है, इसके बारे में भी बैंक को निर्देश दे दिया गया है कि आप पहले सत्यापन कर लीजिए। सत्यापन करने के बाद जो मामला सही पाया जाए उनको ही पैसा दिया जाए। अगर मामला गलत है तो वो पैसा उन्हें न दिया जाए। तो इस तरह से पूरे मामले को अगर देखा जाए, पूरे बात को अगर समझा जाए तो बहुत ही कठिन और बहुत ही टेढ़ी समस्या ये रही। तो साथियों, और भी लेटेस्ट समाचार पाने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए और अपने मित्रों में शेयर करिए। नवीनतम वीडियो और भी नई वीडियो, इसमें क्या हुआ, कौन कौन से किसानों के नाम काटे गए हैं, उसकी लिस्ट कैसे मिलेगी आपको, कैसे जानकारी होगी कि किन के में कौन सा मामला आया हुआ है सामने, क्यों पैसा उनका वापस हुआ, कौन कौन से लोगों का सही मामला है फिर भी उनको पैसा नहीं मिल पाया, इन सारे चीज़ों को अगले वीडियो में हम लेकर के आएंगे। लेकिन अगले वीडियो आपको पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने मित्रों में भी शेयर कर दीजिए कि इस तरह की जानकारी जो भी किसान हैं भारत के, उनको हमारे चैनल पर रेगुलर मिलती रहेगी। साथियों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।